नमस्कार दोस्तों, मैं धर्मेंद्र गौड़ स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल पर। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं आज mp National Park की, यानी कि मध्य प्रदेश के जो rashtriy udhyan है, केवल उद्यानों की बात करेंगे, पार्क की, अभयारण्य की हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो इस वीडियो में हम थ्योरी पढ़ेंगे और फिर कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे। तो सबसे पहले जो है वो आपको बात करें यहाँ पर मध्य प्रदेश jail prahari की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए ये वीडियो महत्वपूर्ण है। साथ ही मध्य प्रदेश jail prahari, मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती या एमपीपीएससी हो या किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो आप, जीएस की तैयारी के लिए आप हमारी examdhaba app डाउनलोड कर सकते हैं। वहां पर आपको जो है वो सारी टेस्ट सीरीज जो है वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगी, ठीक है ना। तो अभी जाकर वहां पर जो है वो आप प्ले स्टोर से examdhaba app सर्च कीजिए या नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो वहां से आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और गूगल फेसबुक की सहायता से आप लॉगिन जरूर कीजिएगा। चलिए तो देखते हैं, मैप की सहायता से हम समझेंगे सारी चीज़ों को। तो एक एक करके हम समझते हैं कि देखो मध्य प्रदेश में अगर हम बात करें नेशनल पार्क की, तो कुल 11 नेशनल पार्क हैं। नेशनल पार्क कितने हैं? कुल 11 हैं, जिसमें से 7 जो हैं वो प्रोजेक्ट टाइगर हैं, ठीक है ना। यानी कि जो है वो rashtriy udhyan ऐसे 7 हैं जो प्रोजेक्ट टाइगर घोषित किए गए हैं। तो उनमें से हम देखेंगे कि क्या-क्या जो है वो आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर बात करें हम शिवपुरी की, तो शिवपुरी में है माधव rashtriy udhyan. कौन सा है? माधव rashtriy udhyan है, माधव नेशनल पार्क है। और इसी माधव नेशनल पार्क में एक जॉर्ज कैसल भवन है। क्या है? जॉर्ज कैसल भवन, ठीक है ना, ये याद रखना। और इसके अलावा है पन्ना, तो पन्ना में है आपके यहाँ पर पन्ना rashtriy udhyan के नाम से ही है, ठीक है ना। किस नाम से? पन्ना rashtriy udhyan के नाम से है। और इस पन्ना rashtriy udhyan में से केन नदी होकर गुजरती है। इसके अलावा सीधी में है यहाँ पर संजय rashtriy udhyan, कहीं कहीं किताबों में सिंगरौली दिया होता है, तो सीधी सरगुजा में संजय rashtriy udhyan है। और संजय rashtriy udhyan में हम देखें महत्वपूर्ण, तो आपको बस इतना ही याद रखना है कि सीधी में है, आपको सिंगरौली के साथ कंफ्यूज नहीं होना है। इसके अलावा उमरिया में है बांधवगढ़ rashtriy udhyan. अब बांधवगढ़ के बारे में आपको काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ें याद रखनी है कि एक तो इसमें जो है बांधवगढ़ जो rashtriy udhyan है ये है 32 पहाड़ियों से घिरा हुआ क्षेत्र है। कितनी? 32 पहाड़ियों से घिरा हुआ rashtriy udhyan इसको बोला जाता है। साथ ही सर्वाधिक बाघ घनत्व है। यहाँ पर हम कहें बाघ घनत्व कितना है? बाघ घनत्व सर्वाधिक है, ठीक है ना, यानी कि घनत्व की दृष्टि से यहाँ पर सबसे अधिक बाघ पाए जाते हैं। लेकिन संख्या में अगर हम देखें तो संख्या में सर्वाधिक बाघ पाए जाते हैं आपके कान्हा किसली rashtriy udhyan में, जो कि है मंडला में, ठीक है ना। कान्हा किसली rashtriy udhyan कहाँ पर है? मंडला में है दोस्तों। और ये सबसे बड़ा rashtriy udhyan है, ध्यान रखना क्या है ये सबसे बड़ा rashtriy udhyan है। कहाँ पर है ये? मंडला में है। और ये सबसे पहला प्रोजेक्ट टाइगर है, 1974 में इसको प्रोजेक्ट टाइगर घोषित किया गया था। हालांकि इसकी स्थापना 1955 में हुई थी, लेकिन आपको याद रखना है प्रोजेक्ट टाइगर कब घोषित किया गया था? 1974 में। इसके अलावा यहाँ पर बंजर घाटियां हैं, कौन कौन सी हैं? हालो, ठीक है ना, हालो नाम से हालो व बंजर घाटियां, ठीक है ना। कौन कौन सी घाटियां हैं? हालो और बंजर घाटियां हैं यहाँ पर। तो इतना आपको इसमें याद रखना है। साथ ही साथ कान्हा किसली rashtriy udhyan में एक हवाई पट्टी भी है, ठीक है ना, यानी कि वहां पर हवाई पट्टी है, हेलीकॉप्टर्स वगैरह को वहां पर लैंड कराया जा सकता है, ठीक है ना। तो ये जो चीज़ें हैं वहां पर आपको कान्हा किसली में महत्वपूर्ण तौर पर याद रखनी है। साथ ही चार सींगों वाला मृग भी है यहाँ पर, और एक बमनी दरार भी यहाँ पर एक प्रमुख दर्शनीय स्थल है, ठीक है ना। क्या है? बमनी, बमनी दरार। तो ये सारी चीजें यहाँ पर आपको कान्हा किसली में याद रखनी है। अच्छा, एक यहाँ पर डिंडोरी में और है फासिल rashtriy udhyan के नाम से जाना, फासिल। अब इसको हम जो है जीवाश्म rashtriy udhyan भी बोलते हैं, और कौन सा? मुख्य तौर पर वनस्पति जीवाश्म, ठीक है ना, वनस्पति जीवाश्म rashtriy udhyan है। तो एकमात्र जीवाश्म rashtriy udhyan भी इसको कहा जाता है। हालांकि जीवाश्म की बात करें तो धार में भी है एक, वो है डायनासोर का, डायनासोर जीवाश्म उद्यान या जीवाश्म rashtriy udhyan, ठीक है ना। तो टोटल 11 नेशनल पार्क हैं, याद रखना। तो हम पूरे 11 यहाँ पर समझने वाले हैं। अब इसके अलावा आपको यहाँ पर एक याद रखना है, खंडवा में है ओमकारेश्वर rashtriy udhyan, ठीक है ना। तो ओमकारेश्वर का जितना भी आपको चीजें पूछी जाएं एग्जाम में, ओमकारेश्वर, ठीक है ना, तो ओमकारेश्वर rashtriy udhyan के बारे में या ओमकारेश्वर शब्द आपको इस्तेमाल किया जाए जब भी, तो आप या, याद रखना खंडवा। महेश्वर खरगोन से संबंधित है, लेकिन ओमकारेश्वर शब्द खंडवा से संबंधित है। तो ओमकारेश्वर rashtriy udhyan कहाँ पर है? खंडवा में है। इसके अलावा होशंगाबाद में है सतपुड़ा rashtriy udhyan. कौन सा है? सतपुड़ा rashtriy udhyan. और यहाँ पर कृष्ण मृगों की संख्या जो है वो सर्वाधिक है। क्या पाई जाती है यहाँ पर? कृष्ण मृग, ठीक है। अब इसके अलावा छिंदवाड़ा और सिवनी, इन दोनों में सम्मिलित रूप से, वैसे ज्यादातर किताबों में छिंदवाड़ा ही दिया रहता है, तो यहाँ पर पेंच rashtriy udhyan है, ठीक है ना। कौन सा है? पेंच rashtriy udhyan. और पेंच rashtriy udhyan में एक चीज, एक शब्द महत्वपूर्ण है, एक उत्सव, वो क्या है? उत्सव है, और उत्सव का नाम है मोगली लैंड, ठीक है ना, मोगली लैंड। हम जैसे कहते हैं ना, वो मोगली की आपने कहानियां सुनी होंगी, तो वो मोगली की कहानियां जो है वो मुख्य तौर पर अगर हम देखें तो मंडला, शिवपुरी, सॉरी सिवनी और छिंदवाड़ा, इस क्षेत्र में ही वो मोगली की जो काल्पनिक कहानियां हैं, हालांकि वो इसी क्षेत्र में स्थापित हैं। इसके अलावा भोपाल में है एक वन विहार rashtriy udhyan, ये एकमात्र ऐसा rashtriy udhyan है जो कि शहरी क्षेत्र में बसा हुआ है, ठीक है ना। तो मुख्य तौर पर यहाँ पर आपके ये जो 11 rashtriy udhyan है ना, आपको ये याद रखनी है, इनसे संबंधित चीजें भी याद रखनी है। देखिए कुछ एक दो महत्वपूर्ण चीजें और हैं वो आपको बता दूं, जैसे ये जो माधव rashtriy udhyan है, यहाँ पर जॉर्ज कैसल भवन है। साथ ही जो एन एच थ्री है ना, हमारा नेशनल हाईवे 3, ये, ये हमारे प्रदेश का सबसे बड़ा नेशनल हाईवे है, सबसे लंबा। तो ये आगरा से मुंबई माना जाता है और ये शिवपुरी से होकर गुजरा है, ये ध्यान रखना, ठीक है ना। तो शिवपुरी से या हम कह सकते हैं माधव rashtriy udhyan से भी होकर गुजरा है। इसके अलावा रेप्टाइल पार्क पूछा जाता है आपसे कहीं कहीं, तो रेप्टाइल पार्क कहाँ पर है? पन्ना में है। पन्ना में है क्या?
रेप्टाइल पार्क। अब रेप्टाइल पार्क क्या होता है? ये सरीसृप प्राणियों के लिए, जैसे सांप वगैरह इनके लिए, मगरमच्छ वगैरह इनके लिए फेमस है, ठीक है ना। कृष्ण मृगों की संख्या बहुतायत में हमने आपको बताई दी है, पन्ना में, सॉरी सतपुड़ा rashtriy udhyan में होती है, ठीक है। तो ये आपको मुख्य तौर पर याद रखनी है। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की। तो अगर आपने वीडियो ध्यान से देखा है तो इस क्वेश्चन का आंसर आप आसानी से दे सकते हैं कि कान्हा rashtriy udhyan को किस वर्ष प्रोजेक्ट टाइगर योजना में शामिल किया गया था। तो करेक्ट आंसर क्या है यहाँ पर? 1974 में उसको प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया था, ठीक है ना। कमेंट में आप आंसर देने का भी प्रयास कीजिए, वीडियो को पॉज करके सोचिए क्वेश्चन का आंसर और फिर दीजिए, ठीक है ना। कौन सा rashtriy udhyan बाघ परियोजना में शामिल नहीं है? तो देखिए पेंच में भी बाघ पाए जाते हैं, संजय और पन्ना में भी होते हैं, लेकिन जीवाश्म rashtriy udhyan जो है उसमें बाघ परियोजना में यह शामिल नहीं किया गया है। जीवाश्म rashtriy udhyan या फॉसिल जिसकी हम बात कर रहे थे, ये कहाँ पर है? डिंडोरी में। क्लियर है? चलिए अगला देखते हैं, मध्य प्रदेश का वह कौन सा एकमात्र rashtriy udhyan है जो नगरीय क्षेत्रों के बीचों बीच बसा है? तो इसका आंसर क्या रहेगा? भोपाल का वन विहार rashtriy udhyan जो है वो नगरीय क्षेत्रों के बीचों बीच बसा हुआ है। आगरा मुंबई राष्ट्रीय राजमार्ग यानी कि एन एच थ्री पर मध्य प्रदेश का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? तो वो है माधव rashtriy udhyan जो कि शिवपुरी में है। क्लियर है? इसके अलावा मध्य प्रदेश के धार जिले में प्रस्तावित राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो वो है डायनासोर जीवाश्म rashtriy udhyan. मध्य प्रदेश के धार जिले में कौन सा है? डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान। यहाँ पर डायनासोर के 6 करोड़ वर्ष पुराने जीवाश्म मिले हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, उम्मीद आपको पसंद आया होगा। आप जेल पुलिस की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी मध्य प्रदेश से जुड़े हुए एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे एमपीपीएससी हो, एमपी टेट हो, कोई भी एग्जाम हो, ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। आपको पसंद आए तो मुझे कमेंट में बताइए। इसी प्रकार एमपी के और वीडियोस हम लेकर आते रहेंगे और हमारी examdhaba app जरूर डाउनलोड कीजिएगा। थैंक्स टू वॉच। जय हिंद, जय भारत।